नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं। लोकसभा चुनाव जारी है, जहां दो चरणों में देश की एक सौ इक्यानवे सीटों पर मतदान हो चुका है। ऐसे में बिहार की 40 में से 9 सीटों पर वोटिंग की प्रक्रिया दो चरणों के तहत पूरी हुई, जिसके बाद अब तीसरे चरण में 5 और सीटों पर 7 मई को वोटिंग होगी। इस सबके बीच पूर्णिया संसदीय क्षेत्र बिहार की इन चुनावों में सबसे हॉट सीट बन गई, जिसका कारण रहे हैं pappuyadav. जिस तरीके से पूर्णिया को लेकर pappuyadav ने अपना पूरा रुख रखा है, उसने पूर्णिया को सबसे हॉट सीट बना दिया। बता दें कि बीते शुक्रवार की 26 अप्रैल को दूसरे चरण के मतदान वाले दिन पूर्णिया में भी मतदान आखिरकार पूरा हुआ, जहां इंडिया गठबंधन की ओर से bimabharti आरजेडी की तरफ से चुनाव लड़ती नजर आई, तो एनडीए गठबंधन की तरफ से संतोष सुमन चुनावी मैदान में थे। वहीं उसके अलावा बात करें तो pappuyadav ने निर्दलीय चुनावी मैदान में अपना ताल ठोकी। माना जा रहा है कि pappuyadav के चुनावी मैदान में उतरने से मुकाबला पूरी तरीके से त्रिकोणीय होगा, लेकिन इस बीच चर्चा ये हो रही है कि pappuyadav मतदान होने के बाद अब laluyadav को अपना समर्थन दे सकते हैं। दरअसल अपनी पार्टी का कांग्रेस में विलय करने से एक रात पहले pappuyadav ने लालू और तेजस्वी से उनके आवास पर मुलाकात की थी, जहां पर laluyadav ने पप्पू के सामने उनकी पार्टी को आरजेडी में विलय करने की पेशकश की, जिसे pappuyadav ने ठुकरा दिया था। इसके बाद अब pappuyadav की आरजेडी के साथ तालमेल बैठने की खबरें आ रही हैं, जिसके बाद माना जा रहा है कि वो आरजेडी के साथ भी अपना गठबंधन कर सकते हैं। और उस सब के बीच चर्चा है कि pappuyadav अगर गठबंधन करते हैं तो वो सारण पहुंचकर रा-, laluyadav की बेटी रोहिणी आचार्य के समर्थन में चुनावी जनसभा को भी संबोधित करने वाले हैं। अब ये बात सच है या महज अफवाह है, ये तो कुछ वक्त में पता चल ही जाएगा, लेकिन pappuyadav को लेकर इस तरह की तमाम खबरें अब सामने आ रही है। देखना होगा कि pappuyadav क्या अब तमाम गिले शिकवे जो राजनीतिक कारणों से बने थे लालू परिवार से उन्हें दूर कर रोहिणी के समर्थन में चुनाव प्रचार करते नजर आएंगे या फिर नहीं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें SPN9news।